दोस्तो सन्नी देवल का जन्म 19 अक्टूवर 1956 को पंजाब लुधियाना के साहनेवाल में हुआ था इनके पिता का नाम है धर्मेंदर और इनकी असली मा का नाम है परकासकोर और हेमामाली ने इसकी सोते ली मा है दोस्तो सन्नी देवल ने अपनी फिल्मी करियर के सुरुआत ब्यताब नाम के मूवी से की थी जो की साल 1983 में आई थी इस मूवी की बजट थी 1,87 लाग और इसने कमा की थी 9,60 लाग की और उसकी पहली मूवी ही वाक्स ओफिस पर धमाल मचाई जिस वजह से यह मूवी वाक्स ओफिस पर ब्लोगवस्टर साबित होती है इसके बाद साल 1984 में सन्नी मूवी आई थी दोस्तों इस मूवी की बजट की डाटा उपलब्द नहीं हो पाई है लेकिन इस मूवी ने भारत में कमा की थी 55 लाग और इसी के साथ यह मूवी डिजास्टर रही इसी साथ सन्नी पाजी की दूसरी मूवी आई थी मंजिल मंजिल और इस मुभी ने भारत में कमा की थी 3.28 लाग और इसी के साथ ये मुभी हिट रही साथ ही इस मुभी ने खुल 3 Film Fair Award अपने नाम किये थे इसके बाद 1985 में अरजुन मुवी आई थी और इस मुवी की बजट थी दो करोड और इसने कमा की थी 8,5 लाग की और यह मुवी सूपर हिट रही इसी साल सन्नी पाजी की जबरदस्त मूभी आई थी इस मूभी की बजट थी 1,42 लाक और इसने कमा की थी 1,85 लाक की लेकिन यह मूभी फ्लॉप रही इसके बाद साल 1986 में सवेरे वाली गाड़ी मूभी आई थी और इह मूभी साल 1978 में आई तमिल मूभी की जग के पोगुम रेल की हिंदी रीमेक थी और इस मूभी ने भारत में कमा की थी 50 लाक की और जिस वज़से यह मूभी डिजास्टर रही इसी साल सलतनत मूभी आई थी इस मूभी की बज़ट थी 2 कलोर 90 लाक और इसमें कमा की थी 2 कलोर की और यह मूभी डिजास्टर रही इसी साल समुनदर मूभी आई थी इस मूभी की भारत में कमाई हुई थी 50 लाग और ये मूभी बॉक्स ओफिस पर डिजास्टर रही इसके बाद साल 1987 में डकेद मुवी आई थी इस मुवी की बजट थी 184 लाग और इसकी कमाई हुई थी 4 करोड की और यह मुवी वक्स ओफिस पर सेमी हिट रही इसके बाद साल 1988 में पाप की दुनिया मूवी आई थी इस मूवी की बजट थी 2,40 लाग और इसने कमाय की थी 9,50 लाग की और यह मूवी हिट रही इसी साल यत्री मूवी आई थी और इसकी बज़ट थी 1,50 लाग और इसने कमाई की थी 3,10 लाग की और ये मूवी बॉक्स ओफिस पर सेमी हिट रही इस साल के आखेर में इंतिकाम मूवी आई थी इस मूवी की बज़ट थी 2,08 लाग और इसने कमा की थी 2,90 लाग की और ये मूवी एबरेज रही इसके बाद साल 1989 में सन्नी पाजी की वर्दी मूवी आई थी इस मूवी की बजट थी 3 करोड 10 लाक और इसने कमाई की थी 10 करोड 20 लाक की और यह मूवी बॉक्स ओफिस पर हिट रही इसी साल तिरीदेव मूवी आये थी इसकी बज़त थी 2,97 लाक और इसकी कमाई हुई थी 14 करोड की जिस वज़े से यह मूवी सूपर हिट रही साथ ही इस मूवी ने कूल 2 अवर्ड अपने नाम किये थे इसी साल निगाहि नगीना 2 मूवी आयी थी इसकी बज़त थी 2,10 लाक और इसने कमाई की थी 6,20 लाक की और यह मूवी हिट रही इसी साल सन्नी की चाल बाज मूवी आई थी इस मूवी की बजट थी 2 करोड 80 लाग और इसने कमाई की थी 15 करोड की और ये मूवी सूपर रिट रही साथ ही इस मूवी में स्रीदेवी को बेस्ट एक्टर्स का फिल्म फेर अवर्ड दिया गया था इसी के साथ इस मूवी ने पूर मूवी आई थी और इस मूवी ने भारत में कमाई की थी 1 करोड 77 लाग की और ये मूवी फ्लॉप रही इसी साल करोध मूवी आई थी और इसकी बजट थी 2 करोड 45 लाग और इसने कमाई की थी 2 करोड 75 लाग की और ये मूवी भी फ्लॉप रही इसी साल के आखिर में स अन्नी देवल को बेस्ट एक्टर का फिल्म फेर अवर्ड देया गया था इसी के साथ इस मूवी ने कुल साथ एवर्ड अपने नाम किये थे वैसे ये मूवी मुझे काफी पसंद आई थी मैंने इसे चार बार देखी है इसके बाद साल 1991 में विश्नु देवा मूवी आती है इस मूवी के बजट थी 2,60 लाग और इसने कमाय की थी 5,20 लाग की और ये मूवी एवरेज रही इसी साल योद्धा मूवी आई थी इसकी बजट थी 2,85 लाग और इसने कमाय की थी 3,35 लाग की और ये मूवी फ्लॉप रही इसी साल संकरा मूवी आती है और इस मूवी ने भारत में कमाकी थी 2,50 लाग की और ये मुवी बिलो एबरेज साबित होती है। इसी साल के आखेर में नर्सी महा मुवी आई थी। इस मुवी की बजट थी 2,60 लाग और इसने कमाकी थी 9 करोड की और ये मुवी हिट रही। इसके बाद साल 1992 में सनी देवल की विस्वात्मा मुवी आती है और इसकी बजट थी 3,50 लाग और इसने कमाकी थी 9 करोड की और ये मुवी सेमी हिट रही। इसके बाद 1993 में छत्री ये मूवी आई थी और इसकी बजट थी 5 करोड और इसने कमाई की थी 8 करोड की और ये मूवी एबरेज रही। इसी साल लुटेरा मूवी आती है और इसकी भारत में कमाई हुई थी 9 करोड की और ये मूवी हीट रही। इसी साल में दामिनी मुवी आई थी इस मुवी की बजट थी 3 करोड बारा लाग और इसने कमाई की थी 12 करोड की इसी के साथ ये मुवी भी हिट होती है और साथ ही इस मुवी में सन्नी देवल को बेस्ट सपोर्टिंग एकिटर का फिल्म फैर अवर्ड दिया गया था इसी के साथ इस मूभी ने कूल 4 एवर्ड अपने नाम किये थे इसी साल इज़त की रोटी मूभी आई थी और इसने भारत में कमाई की थी 1,35 लाग की और ये मूभी डिजास्टर रही इसी साल वीरता मूवी आई थी और इसकी बज़ट थी एक करोड़ असी लाग और इसने कमाई की थी तीन करोड़ चालिस लाग की और ये मूवी एवरेज होती है इसी साल में गुनाह मूवी आई थी और इसकी बज़ट थी 2,65 लाक और इसने कमाय की थी 4,70 लाक की और यह मूवी भी एवरेज रही इसी साल के आखिर में सन्नी देवल की डर मूवी आती है इस मूवी की बज़ट थी 3 करोड 25 लाग और इस मूवी ने 21 करोड 31 लाग की बंपर कमाई की थी जिस वज़े से यह मूवी बॉक्स ओपिस पर ब्लोगबस्टर साबित होती है साथ ही इस मूवी ने 3 अवार्ड अपने नाम किये थे इसके बाद साल 1994 में इंसानियत मूवी आई थी और इसकी बज़ट थी 4 करोड 25 लाग और इसने कमाई की थी 11 करोड 22 लाग की और यह मूवी बॉक्स ओपिस पर एवरेज रही इसी साल इमतहा मूवी आती है और इसकी बज़ट थी 1 करोड 90 लाग और इसने दुनिया भर में कमाई की थी 5 करोड 87 लाग की और यह मूवी फ्लॉप रही इसी साल में अंगरक शक मूवी आती है और इसकी बज़ट थी 4 करोड 75 लाग और इसने कमाई की थी 9 करोड 82 लाग की और यह मूवी बॉक्स ओपिस पर एवरेज रही काजी की घातक मूवी आती है इस मूवी की बज़ट थी 6 करोड 25 लाग और इसने कमाई की थी 27 करोड की और यह मूवी बी सूपर हिट रही साथ ही इस मूवी ने 3 एवर्ड अपने नाम किये थे इस साल के आखिर में अज़य मूवी आई थी इसकी बज़ट थी 6 करोड और इसने कमाई की थी 17 करोड की और यह मूवी एवरेज रही इसके बाद थे 10 करोड़ और इसने 66 करोड़ की ताबर तोर कमाई की थी जिस वज़े से यह मूवी बाक्स ओपीस पर और टाइम ब्लोगबस्टर सावित होती है और इस मूवी ने कूल आर्ड एवर्ट अपने नाम किये थे इसी के साथ यह मूवी उस साल की सबसे ज्यादा कमाई करने वा लाग की और यह मूवी एवरेज रही इसी साल में सलाखे मूवी आती है इस मूवी की बज़ट थी 9 करोड़ और इसने दुनिया भर में कमाई की थी 16 करोड़ 58 लाग की और यह मूवी भी एवरेज सावित होती है इसके बाद साल 1999 में प्यार कोई खेल रही मूवी आई थी इस movie की बजट थी 8,50,000,000 और इसने कमाई की थी 13,3,000,000 की लेकिन यह movie flop रही। इसी साल अरजुन पंडित movie आये थी यह movie साल 1995 में आये खन्नर movie ओम की अनफिसियल हिंदी रीमेक थी। इस movie की बजट थी 9,50,000,000 और इसकी कमाई हुई थी 20,70,000,000 की और यह movie average रही। इसी साल के आखिर में दिल लगी movie आती है इस movie की बजट थी 14,00,000,000 और इसने कमाई की थी दुनिया भर में 21,22,00,000,000 की लेकिन यह movie box office पर flop रही। इसके बाद साल 2000 में champion movie आई थी इस movie की बजट थी 10,00,000,000 और इसने कमाई की थी 14,00,000,000,000 की और यह movie box office पर flop रही। इसके बाद साल 2001 में फर्ज movie आती है इस movie की बजट थी 10,00,000,000,000 और इसने दुनिया भर में कमाई की थी 20,00,000,000 की लेकिन इस movie को box office पर average करार दिया गया था इसी साल सरनी पाजी की गदर एक प्रेम का था movie आती है दोस्तो इस movie की बजट थी 19,00,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 तोड कमाई की थी जिस वज़े से यह movie box office पर all time blogger साबित होती है और इस movie ने कुल 7 अवर्ड भी अपने नाम किये थे इसी के साथ यह movie उस साल की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले movie भी बनी थी लिटरली गाइस यह movie मुझे सन्नी पाजी की one of the best movie में सी एक लगती है क्या आपकी भी यह favorite movie है तो नीचे comment में जरूर बताना दोस्तो इसी साल सन्नी देवल की इंडियन movie आती है और इस movie की बजट थी 15 करोड और इसने कमाई की थी दुनिया भर में 42 करोड 61 लाग की और यह movie हिट होती है इसी साल के आखिर में कसम movie आती है इस movie की बजट थी 1 करोड 75 लाग और इसकी कमाई हुई थी 2 करोड 40 लाग की ल पर एवरे साबित होती है इसी साल 23rd मार्च 1931 सहीद मूवी आती है इस मूवी की बज़र थी 20 करोड और इसने कमाई की थी 14 करोड 25 लाग की और ये मूवी डिजस्टर रही इसी साल जाने दुस्मन मूवी आई थी इस मूवी की बज़र थी 18 करोड और इसने कमाई की थे 18 ती इस मुवी की वजट थी 11 क्रोड और इसने कमाई शीम्लि गया करोड enabling फ्लॉप सर्फ wow रही इसके बाद साल 2020 में दर हिरो मुवी आई थी शीम्लिट की पोजटती 35 क्रोड और इसने कमाई की 52 क्रोड kadar करोड थेरा लाक की और यह मुवी बॉक्स अपिस पर बिलो एब्रेज साबित हुई थी इसी साल जाल दा ट्रैप मुवी आई थी इस मुवी की बजट थी 12 करोड और इसने कमाई की थी 11 करोड तेरसर लाक की और यह मुवी फ्लॉप रही इसी साल के आखिर में खेल मुवी आई थी इसकी बजट थी 13 करोड और इसने कमा ग्यारा करोड शत्रा लाग की और यह मूवी भी फ्लॉप रही। इसके बाद साल 400 में लखीर लॉभी आती है। लेकिन इसने भारत में कमाई की थी 1,50 लाग की और ये मूवी भी डिजस्टर होती है इसके बाद साल 2005 में जो बोले 100 निहाल मूवी आई थी इस मूवी के बजट थी 15 करोड और इसने कमाई की थी 14,72 लाग की और ये मूवी फ्लॉप रही इसके बाद साल 2006 में तीसरी आख मुवी आती है इस मुवी की बजट थी 12 करोड़ 50 लाग और इसने कमाई की थी 6 करोड़ 61 लाग की और ये मुवी डिजस्टर रही इसी साल नकसा मुवी आती है इस मुवी की बजट थी 22 करोड़ और इसने कमाई की थी 9 करोड़ 93 लाग की और इसके बाद साल 2007 में Big Brother मूवी आती है, इस मूवी की बज़ट थी 8 करोड और इसने कमाई की थी 7 करोड 10 लाग की और ये मूवी फ्लॉप रही, इसी साल में Full and Final मूवी आये थी, इस मूवी की बज़ट थी 26 करोड और इस मूवी की कमाई हुई थी 27 करोड 62 लाग की और ये इस मूवी आये थी, इस मूवी ने भारत में कमाई की थी 27 करोड 49 2 10 लाग की और ये मूवी बज़ट थी अठरा क्रोड और इसpture आत्रा क्रोड और इसने कमाई की थी 25 करोड 44 लाग की लेकिन ये मूवी बॉक्स आपिस पर फ्लॉप रही, इसके बाद 2009 में फॉक्स मूवी इस मूवी के बजट थी 20 करोड और इसने कमा की थी 3 करोड ब्राणबर लाग की और ये मूवी डिजस्टर रही इसके बाद साल 2010 में राइट या रॉंग मूवी आती है इस मूवी की बजट की डाटा उपलब नहीं हो पाई है लेकिन इस मूवी ने भारत में कमा की थी 2 करोड 57 लाग की इसी के साथ यह मूवी डिजास्टर साबित होती है इसी साल खोदाकसम मूवी आई थी इस मूवी ने भी भारत में कमा एकी थी 76 लाग की और यए मूवी भी रिजास्टर थी इसके बाद 01.00 में सर्नी देवल की यमलापगला दिवाना मूवी आई थी इस मुवी की बज़ट थी 24 करोड और इसने कमाई की थी 89 करोड 11 लाक की और ये मुवी हिट रही इसके बाद साल 2013 में यमला पगला दिवाना 2 मुवी आई थी इस मुवी की बजट थी 30 करोड और इसने दुनिया भर में कमाई की थी 56 करोड 49 लाग की और यह मुवी बॉक्स ओपिस पर एबरेज साबिद हुई थी इसी साल सिंग साप दग्रेट मूवी आती है इस मूवी की बजट थी 35 करोड और इसने दुनिया भर में कमाई की थी 40 करोड 66 लाग की और यह मूवी फ्लॉप रही इसी साल के आखिद में महा भारत मूवी आई थी यह एक एनिमेटिड मूवी थी इस मूवी में सन्नी देवल ने अपनी आवाज दी है इस मूवी की बजट थी 50 करोड और इसने भारत में कमाई की थी 45 लाग की और यह मूवी डिजस्टर रही इसके बाद साल 2014 में धिचकियाओं मूवी आई थी इस मूवी की बजट की डाटा उपलब्द नहीं हो पाई है लेकिन इस मूवी ने भारत में कमाई की थी 4 करोड 8 लाग की और यह मूवी डिजस्टर होती है इसके बाद साल 2015 में I Love New Year मूवी आती है और इस मूवी ने भार रही इसके बाद साल 2017 में सन्नी देवल की पोस्टर बॉइस मूवी आई थी और यह मूवी साल 2014 में आई मराथी मूवी पोस्टर बॉइस की ही हिंदी रिमेक थी और इस मूवी की बजट थी 25 करोड और इसने कमाई की थी 17 करोड 95 लाग की और यह मूवी फ्लोप रही इसके बाद साल 2018 में यमला पगला दिवाना फिर से मूवी आई थी, इस मूवी की बजट थी 30 करोड और इसने कमाई की थी 19 करोड से 37 लाग की और ये मूवी डिजास्टर रही, इसी साल में भाईया जी सूपर हिट मूवी आती है, इस मूवी की बजट थी 25 करोड और ये मूवी भी बुरी तरह डिजास्टर रही इसके बाद साल 2019 में ब्लैंक मुवी आई थी इस मुवी की बजट थी 25 करोड और इसने कमाई की थी 6 करोड 7 लाग की और ये मुवी डिजास्टर थी इसके बाद साल 2022 में चूप Revenge of the Artist मुवी आती है इस मुवी की बजट थी 13 करोड और इस मुव पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर देना मिलता हूं आप से इसे ही किसी दूसरी वीडियो में